मेरे दोस्तों फिर से स्वागत है आपका इक नहीं वीडियो के साथcios विडियू में आपको बताने वाली युझण वीगई होगे में आप आपने फोन को री सेट कैसे कर सकते हैं तो मोबाइल को री सेट करने के लिए आपको हहां पर चले जाना है нужно लिए जा के और यहां पर कोई भी अकाउन्ट यहां पर लॉगइन हो रख़ा है तो उसको रिमूफ कर लेंगे अगर नहीं आता है तो चैनल पर विजट करके देख लेंगे तो यह दोनों रिमूफ करने के बाद ही आपको रिसेट करना है वरना आपका FRP लॉक्ट लग सकता ह है ठीक है और आप चले जाएंगे system पे system पे आपको यहां पर reset option देखने को मिलेगा, आप इस पे क्लिक करेंगे और यहां पे आपको delete all data factory reset पे क्लिक करते है तो यहां पे आपके हर चीज डिलेट हो जाएगी तो यहां पे आपका जो भी photo video वगदर है वहां यहां कहीं पर भी storage बना लेंगे अपना अधरवाइस delete हो सकता है delete हो ही जाएगा erase all data पर click करना है और जो भी आपका pattern lock है वो आप यहाँ पर draw कर देंगे और erase all data पर click कर देंगे दुबारा से तो यह मैंने इस वज़े से काहा है remove करने के लिए आपको तो पता है यह फिर google bypass वगरा लग जाएगा तो खोलने में परिशानी होगी तो इस वज़े से reset करने से पहले यह सारी setting आपको जरूर कर लेनी है अब आपको wait कर लेना आपने phone का on होनी का और उसके बाद अगर setup भी नहीं करना आता आपको तो setup के लिए लग से वीडियो बना रखी है quick start phone तो आप channel विजट करके देख लीजेगा ठीक है अब wait कर लेंगे phone on होनी का तो आपका phone यहाँ पे successfully reset हो चुका है और यहाँ पे आपके phone में इस tab से option आपको खुल के सामने आ जाएगा अब यहाँ पे normally आप start कर लेंगे तो इस step से आप अपने mobile को reset कर सकते हैं तो I hope guys यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा इसी tab के और interesting videos देखने के लिए चैनल पर विजट करते रहेगा चलिए मिलते हैं आपको एक next video में तब तक के लिए नमस्कार